हरे Krishna दोस्तों, मेरा नाम है Dr Prateek Chauhan और मैं आज ये वीडियोज बनाऊंगा चार सेक्शन में, मतलब कि इसके चार पार्ट होंगे। पहला पार्ट कि मैं आपसे सलाह लूँगा। अभी तक मैं यूट्यूब पे बैठ के केवल मैं आपको सलाह दे रहा था, लेकिन मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को बातें समझ में नहीं आती हैं, तो वो लोग मुझे सलाह दें कि मुझे क्या करना चाहिए उस केस में। दूसरा पार्ट आपको खुद ही समझ में आ जाएगा, जब आप मुझे समझाओगे ना तो फिर आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि आप लोगों का क्या प्रॉब्लम है, आप लोग कैसे ठीक होंगे। ठीक है। तीसरा, मुझ पे विश्वास मत करना। ठीक है, किसी भी चीज़ को लेके मुझ पे ट्रस्ट मत करना। वो क्यों, मुझ पे ट्रस्ट क्यों नहीं करोगे आप, मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा, मतलब अभी इसी वीडियो में बताऊंगा। और चौथा पार्ट आपके मज़ेदार मैं कमेंट्स यहाँ रीड करूँगा। तो चलिए <clears throat> मुझे किस बारे में आपसे सलाह लेनी है। अब से तीन या चार साल पहले हमने दीवार के अंदर फिटिंग कराई थी। पानी की टंकी का जो पाइप होता है ना, हमने उसकी फिटिंग कराई थी। तो हर जगह तो फिट हो गया, वो हर जगह तो अच्छा हो गया, लेकिन केवल एक जगह, एक जगह दीवार के अंदर उसमें लीकेज होती रहती है। ठीक है, और उसकी वजह से पूरी की पूरी दीवार ख़राब हो गई है। उस दीवार को कम से कम चार साल हो चुके हैं ख़राब हुए हुए, और मैंने चार साल में कितनी बार उसकी डेंटिंग पेंटिंग करा दी है, मतलब कि उसका जो सीमेंट वाला प्लास्टर होता है उसको तुड़वा दिया, फिर से वहाँ पे नया प्लास्टर लगवा दिया। उसमें बारह महीने में कम से कम चार पाँच बार पेंटिंग करानी पड़ती है उस दीवार पे, पुताई करानी पड़ती है उस दीवार पे बाहर से। आपने देखा होगा जो बिरला वाइट पुट्टी होती है उसको भी वहाँ पे करवाना पड़ता है कई बार, लेकिन फिर भी वहाँ से सीलन नहीं रुकती है। ठीक है, और ऐसा मैं कई बार कर चुका हूँ, क्योंकि वहाँ पे पाइप अंदर से लीक है और मैं बाहर से कुछ भी अगर उस पर करता हूँ तो वहाँ पे कुछ भी काम नहीं करता है। अब आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कि मुझे क्या करना चाहिए उस केस में। ओके, क्या मैं यही कराता रहूँ, उस पर बार बार पुताई कराता रहूँ, थोड़े समय के लिए ठीक रहता है फिर बाद में वैसे ही हो जाता है, वो उसकी सीलन कभी जाती नहीं है, और वहाँ पे वो दीवार भद्दी लगनी शुरू हो गई है बहुत ज़्यादा। ठीक है, चलिए आप मुझे इसका आंसर दे दीजिए कि मैं क्या करूँ। दूसरा पार्ट जो मैंने कहा था कि आपको खुद समझ में आ जाएगा, तो ये जो मैंने बनाया था ये झाइयों पे तो फिट होता ही है, बाकी आपकी अन्य किसी बीमारी पे फिट हो जाता है। ठीक है, तो इसका आपको सिंपल उत्तर इसका पता है, और जो आप मुझे सलाह दोगे वो क्या दोगे कि आप एक काम करो, वो जो जहाँ पे वो पाइप में जहाँ पे लीक हो रहा है पानी, आप वो पाइप चेंज करा दो या फिर उस पाइप को आप ठीक करा दो। ओके, उस पाइप को आप ठीक करा दोगे तो आपकी सीलन आनी बंद हो जाएगी और आपकी दीवार भी अच्छी रहेगी, नॉर्मल रहेगी। अब सीलन दूर होने में कितना समय लगेगा उस दीवार को? भाई समय तो लगेगा ना, ये मौसम पे डिपेंड करता है। सर्दी का मौसम है तो पूरी सर्दी सीलन नहीं जाएगी, गर्मियों का मौसम है तो उसमें जल्दी सीलन चली जाएगी, वो ठीक कराने के बाद। ठीक है, तो यही आपका झाइयों का उत्तर है। ओके, अब जैसे ये jhaiyan आपकी ऊपर तो होती नहीं है, ये आपकी अंदर के लेयर में होती है। पहली लेयर हमारी होती है एपिडर्मिस, दूसरी लेयर होती है हमारी डर्मिस। तो जो डर्मिस के अंदर जो मेलानोसाइट सेल्स होते हैं, ये jhaiyan आपकी वहाँ से आ रही होती हैं। ठीक है, आप ऊपर से जैसे वो सीलन उस लीकिंग पाइप की वजह से बाहर आ रही थी, ऐसे ही जो डर्मिस के अंदर आपके मेलानिन बन रहा है एक्सेस में, उसकी वजह से jhaiyan आपके बाहर आ रही हैं। ऊपर से आप जो मर्जी अप्लाई कर लेना, जो मर्जी, दुनिया के अगर कोई एक लाख रुपए का क्रीम बना के आपके सामने दे रहा है आपको, वो वो चाहे वो भी अप्लाई कर लेना, वो वहाँ से ठीक नहीं होगा। यही बात पिंपल्स पे है, क्योंकि मैं देख रहा था जब मैं अपनी वीडियो देख रहा था एक बार कि देखता हूँ मैं जब मैं कमेंट्स रीड कर, रीड करता हूँ तो आपकी वीडियो प्ले हो जाती है, तो उसमें एक ऐड चला जिसमें एक्ने के लिए ऐड वो दे रहे थे। एक्ने के लिए ऐड वो क्या दे रहे थे कि कोई क्रीम बनाया है, कोई फेस वॉश बनाया है, उसके हिसाब से आप क्रीम ऊपर से आप लगाइए तो आपकी एक्ने ठीक हो जाएंगे, मतलब कि पिंपल्स आपके ठीक हो जाएंगे। तो क्या मुझे आप बताओ कि जो चीज़ आपके अंदर से बन रही है वो ऊपर से ठीक हो सकती है? फिर भी ये तो हमारी जो स्ट्रक्चर है तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। इवन वो दीवार भी जिसकी स्ट्रक्चर बहुत नॉर्मल है, जब वो ही ठीक नहीं हो रही है उस तरह से केवल बाहर बाहर से ट्रीटमेंट देने से, तो क्या आपके पिंपल्स, आपकी jhaiyan क्या बाहर बाहर के ट्रीटमेंट से सही हो जाएंगी? क्यों? क्योंकि उनका कोज अंदर है, अंदर की वजह से बन रही है। तो क्या आपके पिंपल्स कोई भी क्रीम लगाने से, कोई भी फेस वॉश लगाने से, कोई भी स्क्रब लगाने से, कोई भी जेल लगाने से ठीक हो सकते हैं? दूसरा, क्या आपके jhaiyan कोई भी क्रीम लगाने से, <laughs> कोई भी ऑइंटमेंट लगाने से, कोई भी घी जो मैं बताता हूँ देसी घी केवल उस साइड पड़ते हैं, वो लगाने से, कोकोनट ऑयल लगाने से, क्या वो ठीक हो सकते हैं? ठीक है, क्या वो हो सकते हैं? आप मुझे इस चीज़ का आंसर दीजिए। ठीक है, क्योंकि अब आप शायद समझ सकते हैं उस तरीके से जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया, और वो कहानी नहीं है, ये मेरे साथ में रियली में हो रहा है। एक पाइप लीक हो रहा है वहाँ पे, ठीक है, ऊपर से मैंने हर चीज़ ट्राई करके देख ली, नहीं सही हुआ। एक बार तो मैंने क्या किया कि मैंने वहाँ पे प्लाई ला के लगा दी। प्लाई जो आती है ना बारीक वाली जो प्लाई होती है, लकड़ी वाली जो प्लाई होती है, जो हम आ, जिसके कार्डबोर्ड, हाँ कार्डबोर्ड समझ जाएंगे, कार्डबोर्ड मैंने वहाँ पे लगाया, उसके अंदर भी सीलन आ गई, उसको भी उसने गला दिया। ओके, तो मतलब कोई भी ट्रीटमेंट वहाँ पे सफल नहीं हुआ, बशर्ते उसका ट्रीटमेंट एक केवल क्या है, जहाँ से वो लीकिंग हो रही है उस एरिया को मैं खुदवा दूँ वहाँ से, ठीक है, पाइप को वहाँ से कटवा के मैं सही करवा दूँ, तब जाके वो ठीक होगा परमानेंट। ओके, ठीक है, ऐसे ही आपकी jhaiyan जब तक अंदर से वो pigmentation आपका बन रहा है एक्सेस में, जब तक कि वो ठीक नहीं होगा, आपकी jhaiyan कोई भी डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता। अब जो मुझसे ट्रीटमेंट ले रहे हैं या किसी और से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, या जो डॉक्टर मेरे जैसे ट्रीटमेंट करते हैं, कारण को पूछ के अंदर से कि झाई अगर आपको हुई है, क्यों हुई हैं तो वो क्यों हुई हैं, उसके पीछे कारण क्या है, ठीक है, अगर वो इस तरह से ट्रीटमेंट करते हैं तो कितने समय में आपकी jhaiyan ठीक हो सकती हैं। तो पिछली वीडियो में मैंने बताई थी स्किन की साइकिल, ठीक है, यहाँ पे भी मैं अब जस्ट आपको आइडिया से बता देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपकी स्किन की साइकिल 40 दिन की है, ठीक है, 40 दिन की आपकी स्किन की साइकिल है और मैं आपको ट्रीटमेंट करना शुरू कर रहा हूँ और मान लीजिए एक महीने के अंदर वो वहाँ से pigmentation बनना बंद हो जाता है, तो क्या आपको एक महीने के अंदर रिजल्ट दिखाई देगा? एक महीने के अंदर आपको रिजल्ट नहीं दिखाई देगा, क्योंकि ये मान लीजिए ये आपके ऊपर की लेयर है और ये आपके अंदर की लेयर है, ये वाली, ठीक है, ये अंदर की लेयर है आपकी। तो जब मैं इसको ठीक कर दूंगा यहाँ से, तो क्या यहाँ से दिखाई देगा वो आपको? आराम नहीं दिखाई देगा। वो क्यों? क्योंकि काली लेयर बाहर है और ऐसी ऐसी 4 और 5 लेयर आपकी त्वचा के ऊपर बैठी हुई हैं, उसके पीछे वो pigmentation बन रहा है, ठीक है। तो क्या होगा, हमारी त्वचा नेचुरल तरीके से उतरती है, उतरना मतलब नेचुरल तरीके से हमारी पील ऑफ होती है, उतरती है। हमारी 35 से 40 दिन में, 50 दिन में हमारी त्वचा बिल्कुल नहीं निकल के आती है। ये एज पे डिपेंड करता है, जितनी ज़्यादा एज होगी उससे प्लस, प्लस 5 कर लेना। जैसे मान लीजिए आपकी उम्र 35 साल है तो प्लस 5 यानी कि 40 दिन में आपकी स्किन पील ऑफ हो रही है। अगर आपकी उम्र पचास, पैंतालीस साल है तो प्लस 5 कर लेना, यानी कि आपकी स्किन 50 दिन में पील ऑफ हो रही है, ठीक है। तो अधिकतर जैसे मेरे पास में पेशेंट हैं बीस से लेके चालीस की उम्र के बीच में बहुत ज़्यादा है, तो हम केवल एक एवरेज मान लेते हैं चालीस दिन। आपकी जो स्किन पील ऑफ हो रही है नेचुरली वो चालीस दिन में हो रही है, और हम आपका pigmentation अंदर से ख़त्म कर रहे हैं, क्योंकि बाहर से ख़त्म होने की कोई दवाई हम दे ही नहीं रहे हैं उसमें, ठीक है। तो वो कैसे ठीक होगा? पहली आपकी लेयर उतरेगी, ठीक है, अंदर से जो सेकंड लेयर आएगी वो भी काली ही आएगी। यहाँ से ख़त्म हो चुका है, ध्यान रखिए, ये जो लेयर है आपकी फिफ्थ लेयर जो है यहाँ से ख़त्म हो चुका है आपका, ठीक है। अब पहली लेयर जो उतरेगी वो तो सेकंड लेयर काली आएगी, सेकंड लेयर उतरेगी, फिर, फिर से तीसरी लेयर काली आएगी, तीसरी लेयर जब उतरेगी तो चौथी लेयर भी काली आएगी, बट उतनी नहीं होगी। आपको लगेगा कि हाँ कुछ साफ हो रहा है, और जैसे ही चौथी लेयर उतरेगी आपको लगेगा अरे ये तो बहुत ज़्यादा साफ हो गया। तो अगर हम चालीस दिन का एवरेज मान के चलते हैं आपकी स्किन में, और वो तीन बार का हम मानते हैं कि तीन बार में आपको फ़र्क लगेगा, तो केवल 120 दिन वो होते हैं। 120 दिन से 150, 160 दिन में आपको अंतर दिखाई देगा, और 150 दिन के बाद में बहुत बड़ा अंतर आपको दिखाई देगा उसमें कि हाँ अब आपकी jhaiyan 80-90 प्रतिशत ठीक हो गई हैं। क्यों? क्योंकि वो अंदर से ख़त्म हो चुकी है, इसलिए भी वो बाहर से ठीक नज़र आ रही है। ओके, तो बस यही मुझे समझाना था। अब तीसरा मेरा टॉपिक क्या था कि मुझ पे विश्वास मत करना, ठीक है। मुझ पे विश्वास इसलिए मत करना क्योंकि मैं आपको जो चीज़ें समझा रहा हूँ वो चीज़ें आप समझ लीजिए। अगर मेरी समझाई हुई बात आपको समझ में आती है तो फिर वो विश्वास से बड़ी हो जाती है। विश्वास करना झूठा होता है और समझना, जानना एक बहुत बड़ी चीज़ है। जैसे मैं कि अपनी हर वीडियोज़ में मैं एग्जाम्पल देता हूँ, आपके दो ये हाथ हैं, आप ये ऐसा आपको विश्वास है कि ऐसा आपको पता है? आप मुझे बताइए, आपके दो हाथ हैं, आपको विश्वास है या आपको पता है? पता है ना आपको, ठीक है। अगर एक करोड़ लोग आके भी आपसे ये कहें कि आप मुझे बताइए ये आपके हाथ नहीं है, ये आपके हाथ नहीं है, तो क्या आप उनकी बात मानोगे कि ये आपके हाथ नहीं है? आप नहीं मानोगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि ये आपके हाथ हैं। और विश्वास करने में क्या होता है? विश्वास करने में ये होता है कि मान लीजिए मुझे आपको मेरे ऊपर ट्रस्ट आ गया, ठीक है, कि मैं आपको ठीक कर सकता हूँ, ठीक, मैं आपको ठीक कर सकता हूँ, ये ट्रस्ट आपके मेरे ऊपर आपको है। और बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, बहुत सारे लोग जब हम बात करते हैं पेशेंट तो ये ऐसा बोलते हैं कि जी हमें आपको आपके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है, पूरा विश्वास है। विश्वास आदमी वहीं करता है करता है जहाँ पे उसको पता ही नहीं है, जहाँ पे उसको फेथ ही नहीं है। विश्वास आदमी वहाँ करता है। और जरा से अस्तित्व की चोट से उसकी जो फेथ होती है ना वो टूट जाती है। जरा सी चोट से। मैंने तो आपसे कह दिया कि मैं आपको बिल्कुल पूरी तरह से ठीक कर दूंगा, ठीक है, लेकिन अगर दस डॉक्टर या दस लोग अगर आपको ये बोलते हैं अरे क्या चक्कर में पड़ रहे हो यार, ये तो ठीक ही नहीं होती है, तो क्या आपका विश्वास डुगला जाएगा, आपका विश्वास टूट जाएगा। लेकिन यदि आपको पता है, मेरी कही हुई बातें आपको समझ आई हैं और आपको उस चीज़ का पता है, तो एक लाख लोग आके भी आपको बोले ना कि आपके jhaiyan ठीक नहीं होंगी, तब भी आपको उनकी बात मानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आपको पता है इस चीज़ का कि आप ठीक हो जाएंगे। ठीक हो सकते हैं, ऐसा नहीं, ठीक आप हो जाएंगे। और ठीक होने की मैंने तीन ट्रिक्स आपको बताई थी पिछली वीडियो में, आप वो जाइए और जाके देखिए। वीडियो का टाइटल है आप अपनी झाइयों को जल्दी से कैसे ठीक करें, वीडियो का टाइटल ये है, ठीक है। तो विश्वास मत करना आप लोग मेरी बातों को, केवल आप समझिए और जानिए कि मैं क्या कह रहा हूँ। अगर आप जान लेंगे इन बातों को तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। चलिए अब आपके कमेंट पढ़ लेते हैं। लोग भी बड़ा मजाक करते हैं। <laughs> एक मित्र ने कमेंट किया है, उनका नाम है ट्रस्टेड ट्यूबर। लार को मुंह पर कैसे लगाएं, लार को मुंह पर कैसे लगाया जाता है, करके दिखा दो सर। बड़ा अच्छा मजाक है। अच्छा, मैं कुछ और भी आपको बताऊंगा तो फिर मुझे वो, वो भी करके दिखाना पड़ेगा। हाँ, अरे यार, लार को मुंह पे कैसे लगाते हैं, साबुन को मुंह पे कैसे लगाते हो, क्रीम को मुंह पे कैसे लगाते हो, बस वैसे लगाना है लार को मुंह पे। दूसरा कमेंट किया है सरिता कुमार ने, इनका पहले मैं भी कमेंट पढ़ चुका हूँ, इन्होंने दूसरा कमेंट किया है, लेकिन ये कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो लोग देसी घी लगा रहे हैं उन लोगों के लिए। पहली चीज़, अगर आपकी त्वचा ठीक है, साफ़ है, क्लियर है, तो देसी घी कोकोनट ऑयल मत लगाइए आप। क्यों फालतू के चक्कर में पड़ते हो? देसी घी कोकोनट केवल उनके लिए है जिनको त्वचा पे प्रॉब्लम है, जिनको सन टैन है, जिनकी त्वचा झुलस गई है क्रीम लगा के, जिनको झाइयाँ हैं, केवल ये उन लोगों के लिए है। तो ये कमेंट बहुत ध्यान से आप सुनिएगा। Doctor Prateek ji, as some people said that when you applied desi ghee it get darker. कुछ लोग कह रहे हैं कि जब हम देसी घी लगाते हैं तो जो हमारी त्वचा है वो डार्कर हो जाती है। इट इज़ ट्रू, ये सत्य है, but don't forget we all applied on whole our whole face, not only affected area. लेकिन इस चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए क्योंकि देसी घी हम अपने पूरे ही चेहरे पे लगाते हैं, केवल हम झाइयों पे नहीं लगाते हैं, केवल अफेक्टेड एरिया पे नहीं लगाते हैं। So you must have notice that where there is no dark spot that area looks more fair and this dark area stands out to be more darker. इनका कहने का मतलब ये है कि जिस एरिया में हमारे pigmentation नहीं होता है वो एरिया तो हमारा चमकना शुरू कर देता है, वो लाइट हो जाता है, फेयर हो जाता है, और जो एरिया, जो डार्क एरिया है वो और ज़्यादा लाइट में आ जाता है, उस पर शाइन आ जाती है। कभी ये चीज़ आपने देखा कि जब बालों में आप तेल लगाते हो तो उसमें शाइन आ जाती है, वो और ज़्यादा काले लगते हैं। ठीक है, बस कारण यही है क्योंकि काले पे आप शाइन लगाओगे तो और ज़्यादा काला नज़र आएगा वो। और जहाँ पे जिस जहाँ पे आपको pigmentation नहीं है, आप वहाँ पे घी लगा रहे हो तो वो त्वचा लाइट हो जाती है, तो वो और ज़्यादा आपको डार्क लगेगा। तो इन्होंने यहाँ पे ये समझाया और ये इस चीज़ को बरत रही हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये ये कह रही हैं, और मुझे लगा कि मुझे कमेंट ये पढ़ना चाहिए इनका, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छी बात बताई है जो मेरे माइंड में नहीं थी। But it is not getting dark by apply ghee, it is fading for sure. लेकिन ये डार्क नहीं होता है। वो डार्क इसलिए नहीं होता है क्यों? क्योंकि देखो, अगर आप बालों पर आप तेल लगाओगे तो बाल आपके काले नज़र आएंगे और भी ज़्यादा। इसी तरह से ये है, और ये कह रहे हैं कि ये फेड हो जाता है और श्योरिटी से फेड ये होगा। You will notice the result fast.
When you first when first you apply on affected area, आपको रिजल्ट तब फास्ट मिलेगा जब केवल आप अफेक्टेड एरिया पे इसको लगाएंगे, ना कि जो आपका एरिया हेल्दी है उस पर आप लगाएं। तो बिल्कुल इन्होंने ठीक सलाह दी है और मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ इनका कि उन्होंने इतनी अच्छी सलाह आप लोगों के लिए दी। I did that, so I wanted to share this with others, so who need to know this. Thank you so much sir. ये मैंने अप्लाई, ये मैंने ऐसा ट्राई किया है तो मुझे पता है और मुझे लगा कि मुझे और लोगों के साथ में शेयर करना चाहिए। तो जो भी आप लोगों के एक्सपीरियंस मिले हैं, वो चाहे कुछ भी आपने लगाया हो, ठीक है, जैसे कि कोई आप छोड़ दीजिए, जो भी आपके एक्सपीरियंस है, जो भी आपने लगाया और जिस चीज़ से आपको लाभ मिला है, मुझे आप ज़रूर आके बताइए। क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि मुझे ए टू जेड सब चीज़ें पता हों, ठीक है। हो सकता है कि मुझे कुछ चीज़ें ना पता हों, जैसे इन्होंने बहुत अच्छा सजेशन ये दिया, केवल अफेक्टेड एरिया पे आप लगाइए तो आपको बहुत अच्छा इसमें रिजल्ट मिलेगा और ये धीमे धीमे आपके फेड हो जाएंगे। और स्किन का साइकिल वो ध्यान रखना जो मैंने आपको बताया, और वो भी ध्यान रखना जहाँ वो लीकेज वाली बात मेरी। People don't get upset, keep using desi ghee and keep on thanking Doctor Prateek. <laughs> चलिए, पहली बात तो मुझे आपका धन्यवाद करना चाहिए। ये कह रहे हैं कि देसी घी लगाते रहिए और मेरा thank you करते रहिए आप। Thank you मेरा नहीं करना है, thank you God का करना, ठीक है। Doctor Prateek sir, our miracle doctor who first showed this on YouTube, कि इन्होंने ये यूट्यूब पे बताया। क्योंकि देखिए, मैंने ये चीज़ मैंने यूट्यूब पे इसलिए बताया क्योंकि मैंने ये अपने पेशेंट के ऊपर एक्सपीरियंस किया है कि जिन लोगों का चेहरा बिल्कुल डैमेज हो चुका था क्रीम लगा लगा के, मैंने उन लोगों के ऊपर ये देखा है, ट्राई किया है और मुझे सबसे बेहतर रिजल्ट मिले हैं। क्योंकि वो लोग क्रीम लगाते थे, साइकोलॉजी स्किन के डॉक्टर के पास जाते थे, वो उनको और क्रीम देते थे, वो उनको और क्रीम, तो मतलब चेहरा बिल्कुल बस से बदतर हो जाता था, भद्दा हो जाता था बहुत ज़्यादा। लेकिन मैंने क्या किया, क्रीम छोड़ दो, देसी क्रीम छोड़ दो, साबुन छोड़ दो, केवल आप ये लगाओ और सादे चेहरे से आप, सादे पानी से आप चेहरा धोइए। अभी एक सिस्टर की कॉल आई थी assistant के पास में, तो वो रो रही थी कि डॉक्टर साहब मुझे आपसे ट्रीटमेंट लेना है और मैंने क्रीम लगाया था तो मेरा चेहरा ख़राब हो गया, ठीक है, और मेरे भाई मेरा ट्रीटमेंट नहीं करा रहे हैं। वो रो रही थी इस बात को लेकर, तो मैंने भी उनसे बात किया। तो मैंने उनसे यही कहा कि अगर कोई बात नहीं, अगर ट्रीटमेंट नहीं करा रहे हैं और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं थी और आपका क्रीम लगा के चेहरा अगर झुलसा है तो सब कुछ लगाना आप छोड़ दीजिए चेहरे पे, ना तो क्रीम लगाइए ना साबुन लगाइए, कुछ मत लगाइए, इसको चेहरे को हील होने दीजिए। भाई शरीर के अंदर तो काबिलियत है ना आपके कि वो खुद को खुद ठीक कर लेता है, बस कमी तो आप लोगों की हो जाती है कि आप उल्टा सीधी चीज़ें लगाते रहते हैं। शरीर के अंदर तो वो काबिलियत है कि वो खुद को खुद ठीक कर लेता है और ये काबिलियत उसको परमात्मा ने दी हुई है, ठीक है। तो कुछ मत आप कीजिए।
Just love this remedy which save lot of people's money to buy chemical cream. तो केमिकल क्रीम नहीं खरीदना है। तीसरा कमेंट है फाल्गुनी जोशी का, प्लीज़ कॉलिंग नंबर मिलेगा किधर? हाँ, ये लगा हुआ है आपके ऊपर कॉलिंग नंबर, यह सब देख लीजिए। How to grow hair for eyebrow, I have very thin hair on eyebrow. मेरी आईब्रो पे भी बाल नहीं है, ठीक है, लेकिन सर पे मेरे बहुत बाल हैं, ठीक है, और मैंने बाल बहुत लंबे भी कर रखे हैं और चोटी मेरी काफ़ी लंबी हो गई है, एक साल से मैंने बाल रोके हुए हैं, ठीक है। और मैंने बालों का एक्सपीरियंस लिया है कि किस तरह से बाल रुकते हैं टूटने, क्योंकि मेरे भी टूटे थे बीच में, तो मुझे पता है, मैंने एक्सपीरियंस इस चीज़ का लिया है। वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगा, ठीक है। और ध्यान रखिए, मैंने अपने बालों में लगभग दस साल मुझे हो चुके, मैंने आज तक कभी कोई ऑयल नहीं डाला है, कुछ नहीं डाला है। केवल मैं मैं बताऊंगा कि क्या करना है बालों के लिए। सर सब लोग, अगला कमेंट है पेंगल वाली बाजी का, सर सब लोग बोलते हैं कि ये झाइयाँ कभी नहीं जाती हैं, कितना ही ट्रीटमेंट कर लो फिर आ जाती हैं, क्या यह सच है? देखिए, नॉलेज नॉलेज पूरी होनी चाहिए, अधूरी नहीं होनी चाहिए। जिस तरह से आई हैं उसी तरह से वापस जाएंगी। तो मैंने क्या काम किया उसके लिए, वो जो मेरा पाइप था मैंने वहाँ पर दीवार खुदवाई, पाइप को मैंने चेंज कराया और वहाँ पे अच्छे से उसको दोबारा फिटिंग कराई। तो अब वहाँ पे दीवारों की प्रॉब्लम नहीं है, अब वो बिल्कुल पूरी तरह से ठीक है। ओके, तो ऐसे ही जो चीज़ आपकी pigmentation को बना रही है, अगर उसको हम गौर करके ध्यान से देख के आपके शरीर के अंदर कारण ढूंढ के अगर हम उसके हिसाब से मेडिसिन देते हैं तो डेफिनेटली ये जाएगी, परमानेंटली ये आपके चेहरे से चली जाएगी, ठीक है। तो मैंने यही कहा है कि मुझ पर विश्वास मत कीजिए, ऐसा विश्वास मत कीजिए मुझ पर कि ये चली जाएंगी। मेरी झाइयों से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ हैं वो सारे आप जाके देखिए, आपको पता होना चाहिए कि आपकी jhaiyan जाएंगी। और जब आपको पता होगा कि आपकी jhaiyan जाएंगी तो आपके आधी jhaiyan तो तभी ठीक हो जाएंगी, केवल इतना पता होने से, ठीक है। केवल आपको पता होगा कि आपकी jhaiyan चली जाएंगी और इस मेथड से चली जाएंगी तो आपकी jhaiyan आधी ठीक हो जाएंगी। हाँ, यदि केवल आप विश्वास करोगे, केवल आप सोचोगे कि मेरी मुझे विश्वास है, विश्वास हमेशा वहीं किया जाता है जहाँ पे पता ही नहीं होता, ठीक है। चलिए, वीडियो बहुत लंबी हो गई है, लोग शिकायत भी करते हैं कि इतने लंबे लंबे वीडियोस बार बनाते हैं, लेकिन लोगों को समझाना पड़ता है। चलिए, मैं प्रार्थना करूंगा कि जहाँ से भी आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं, चाहे मेरा ले रहे हैं या चाहे किसी और का ले रहे हैं, परमात्मा जल्दी से जल्दी आपको स्वस्थ करे। जहाँ से भी आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो पेशेंस रखें, उनको समय दें। कोई क्रीम आप चेहरे पर ना लगाएं, क्योंकि ऊपर से किया हुआ कोई भी ट्रीटमेंट नहीं काम करेगा। अगर कोई डॉक्टर आपको क्रीम देता है तो आप समझ लीजिए कि उनको पता नहीं है उस चीज़ का कि कैसे उसको ठीक करना है, ठीक है। और परमात्मा सभी का भला करे।